सीमा वहीं बेहोश हो जाती है।
सीमा, तुम ठीक तो हो ना? सीमा, उठो सीमा। हे भगवान, मुझे इसे अभी हॉस्पिटल ले जाना होगा।
फिर रोहन उसे उठाकर किसी तरह हॉस्पिटल पहुंच जाता है और किसी तरह उसकी जान बच जाती है। फिर कुछ दिनों के बाद, अजी कुछ भी कीजिए, मुझे मेरा बच्चा वापस ला कर दो, मैं अपने बच्चे के बिना नहीं जी सकती।
तुम घबराओ नहीं सीमा, हम आज ही उस गांव में चलेंगे जहां यह हादसा हुआ था।
ये तो बहुत बुरा हुआ भाई साहब आपके साथ। हम गांव वालों ने ये चेतावनी का बोर्ड भी लगाया हुआ था, लेकिन फिर भी आप उस रास्ते पर चले गए। वो chudail बहुत सालों से अपने बच्चे की तलाश कर रही है और जब उसे कोई बच्चा नहीं मिलता तो वो शख्स की जान ले लेती है। आपके बच्चे की वजह से आपकी जान बच गई है।
देखिए भाई साहब, वो मेरा बच्चा अपने साथ लेकर गई है, वो अभी भी जिंदा होगा। आप सब लोग उसे ढूंढने में मेरी मदद कीजिए ना।
अरे नहीं नहीं बहन जी, हम आपकी मदद कैसे कर सकते हैं भला बताइए।
आप जितने पैसे बोलोगे हम देने को तैयार हैं, बस बस किसी तरह मुझे मेरा बच्चा वापस दिलवा दो। सीमा की ये सारी बातें वो गुंडा भी चुपके से सुन रहा होता है और भागकर अपने सरदार को सारी बात बताता है।
अच्छा, तो ये बात है। क्या कहा उसने? मुंह मांगे पैसे देने को तैयार है वो औरत। हाँ सरदार, यही सही मौका है बहुत सारे पैसे बनाने का। लेकिन हम उसका बच्चा वापस कैसे लाएंगे सरदार? अगर उस chudail ने हमें पहचान लिया तो वो हमें जिंदा नहीं छोड़ेगी। तुम उसकी चिंता मत करो, जाओ और पता लगाओ हमने उस बच्चे को किसे बेचा है। जाओ और उस बच्चे को वापस लेकर आओ।
फिर वे गुंडे जाते हैं और उस chudail के बच्चे को वापस लेकर आ जाते हैं। फिर वे लोग रोहन के घर जाते हैं और उन्हें बोलते हैं कि वे उनका बच्चा वापस दिलवा सकते हैं।
भाई साहब, हम आपको अपनी सारी दौलत देने को तैयार हैं, बस आप हमें हमारा बच्चा वापस दिलवा दो।
ठीक है, आ, मेरे पास एक तरकीब है, तुम्हें आज रात को ही उसी रास्ते पर जाना होगा।
ठीक है, मैं तैयार हूं।